बाराबंकी में लगातार वोटिंग हो रही है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता P. L. Punia इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं। सर, बाराबंकी में क्या स्थिति आप देख रहे हैं? यहाँ पर छह विधान सभा सीटें हैं। छह विधानसभा सीटों में 2017 की अगर बात करें तो bjp ने पाँच जीती थी और एक सपा के खाते में गई थी। कांग्रेस इस बार क्या सोच रही है यहाँ बाराबंकी को लेकर के?
देखिए, दो 2017 की स्थिति बिल्कुल बदल चुकी है और ये सही है कि 2017 में कांग्रेस पार्टी कोई भी सीट बाराबंकी से नहीं जीत पाई थी और समाजवादी पार्टी पहले जो चुनाव हुआ था उसमें से एक जीती थी और फिर बाई इलेक्शन में एक और जैतपुर जीती। और अब की बार कांग्रेस पार्टी ने बहुत मजबूती के साथ में तैयारी की है। सबसे पहले तो हमारी राष्ट्रीय महासचिव श्रीमती प्रियंका गांधी जी, उनके आगमन के बाद, उनकी जगह जगह पर उपस्थिति के बाद कांग्रेस पार्टी को बड़ी मजबूती मिली है और जो बूथ से लेकर और प्रदेश कार्यालय पदाधिकारियों तक जो प्रशिक्षण देकर एक कमिटेड फोर्स के रूप में तैयारी की है तो ये परिणाम बहुत अच्छे निकलेंगे। और जो भारतीय जनता पार्टी से लोग बेहद नाराज़ हैं विकास नाम की कोई चीज़ नहीं है जो रोज़गार के लिए उन्होंने कुछ नहीं किया, महँगाई को दूर करने के लिए उन्होंने कुछ नहीं किया, और भारत समाजवादी पार्टी से लोग वैसे ही डरते हैं क्योंकि वो जब भी आते हैं तो गुंडागर्दी ये सब उनके साथ में आती है, भाई भतीजावाद चरम सीमा पर हो जाता है और भारत समाज बहुजन समाज पार्टी वो तो कहीं अब दिखाई नहीं देती, तो उसको देखते हुए कांग्रेस पार्टी की स्थिति बहुत बहुत मजबूत है।
कांग्रेस पार्टी की स्थिति आप कह रहे हैं काफी मजबूत है, लेकिन यहाँ पर आपके बेटे चुनाव में हैं जैतपुर से, क्या देख रहे हैं उनकी स्थिति? क्या ये सीट जिता रहे हैं या इसके अलावा और भी सीटें यहाँ से निकलेंगी कांग्रेस की?
देखिए, बाराबंकी में जैतपुर विधानसभा है जो जहाँ से तनुज पुनिया चुनाव लड़ रहे हैं, जो कि मेरे पुत्र हैं, और कांग्रेस हाईकमांड के द्वारा, प्रियंका गांधी जी के द्वारा पहले से ही बता दिया गया था कि आपको चुनाव लड़ना था, तो उनके नाम की घोषणा क्योंकि पहले ही कर दी जा चुकी थी, तो वो फुल स्विंग पे कई साल से वो काम पे लगे हुए थे और जन जन तक पहुंच के और जन सामान्य तक जनसंपर्क करना, ये सब पूरा निरंतर कर रहे थे। और जो हमारा एजेंडा है, जो विशेष रूप से छुट्टे जानवरों का है, बेरोजगारी का है, महँगाई का है, जो इस तरीके से सभी एजेंडा के ऊपर बात करते हुए उन्होंने तैयारी जो की है जन जन तक पहुँचे हैं, तो उस हिसाब से हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट जैतपुर से कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी तनुज पुनिया जीत रहे हैं।
bjp जिस तरीके से परिवारवाद का मुद्दा उठाती, खुद प्रधानमंत्री कई मंच से ये बोल चुके हैं, टिकट जिस तरीके से दिया गया है, उन्होंने कांग्रेस पर ही हमेशा हमला बोला। परिवारवाद को लेकर के जिस तरीके से bjp अटैक करती है, उस पर कांग्रेस का क्या है?
देखिए, ये तो कहने की बातें हैं, परिवारवाद नाम की कोई चीज़ क्या है। भारतीय जनता पार्टी में अनेक अनेक ऐसे लोग हैं जिनके परिवार से एक से ज़्यादा लोग राजनीति में हैं। राजनाथ सिंह जी हैं, उनके एक बेटे चुनाव नोएडा से लड़े हैं, अभी टिकट दी है, और दूसरे बेटे भी राजनीति में ही में ही हैं। तो कांग्रेस पार्टी के ऊपर आरोप केवल केवल इसलिए लगता है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को डर सबसे ज़्यादा कांग्रेस पार्टी से है और उस डर के कारण लोगों में एक भ्रम फैलाने के उद्देश्य से, अनावश्यक रूप से एक आलोचना करने के उद्देश्य से ये सब पूरा किया जा रहा है। उसमें राजनीति पहलू कुछ भी नहीं है।
पाँचवें चरण का मतदान आज हो रहा है, किस स्थिति में देखते हैं कांग्रेस पार्टी या फिर जो दूसरी पार्टियाँ लगातार दावा कर रही हैं कि 300 के पार आ रही हैं, bjp की तरफ से कहा जा रहा है सीटें आ रही हैं और वो लोग सरकार बनाएँगे?
देखिए, ये कौन से ज्योतिष से पूछ के बता रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी 300 से पार, समाजवादी पार्टी 400 से पार, क्योंकि 403 सीटें हैं तो इससे ज़्यादा बताने की गुंजाइश नहीं है, नहीं तो वो भी पार कर देते। कांग्रेस पार्टी स्पष्ट रूप से कहना चाहेंगे कि हम बहुत मजबूती से लड़े हैं। चार चरण का चुनाव पूरा हो चुका है, पाँचवें चरण का चुनाव आज वोटिंग जिसमें हो रही है और हम बहुत अच्छा करेंगे। आ, कोई ज्योतिष की तरह से संख्या बताने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन हम ये स्पष्ट रूप से बताना चाहेंगे कि जो सरकार बनेगी, कांग्रेस पार्टी की भूमिका के बिना सरकार नहीं बन सकती।
शुक्रिया aaj tak से बातचीत करने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
बाराबंकी से कैमरामैन अश्विनी हेलन के साथ जितेंद्र सिंह, aaj tak.